मैं छात्रा, आज हम आपका जो चतुर्दश पाठ है, चौदहवां पाठ फोर्टीन चैप्टर, जिसका नाम है अह आह च। इसका जो अभ्यास कार्य है उसको हम करेंगे, उसके प्रश्नोत्तरों को देखेंगे। पिछले वीडियो में हम इस पाठ को पढ़ चुके हैं और आज प्रश्नोत्तरों का समय है। तो आइए शुरू करते हैं अभ्यास कार्य चतुर्दश पाठ का। जो इसका प्रथम प्रश्न है वो है अधोलिखितानाम पदानाम समुचितान अर्थान मेलियत। इसमें हमें ये जो शब्द दिए गए थे इनके समुचित अर्थ हमें सामने से मैच करने थे, हमने कर लिए हैं। देखते हैं, हस्ते का मतलब होता है करे यानी हाथ में, सद्य का मतलब होता है जल्दी से या शीघ्रम, सहसा यानी अचानक, तो इसका क्या होगा? अकस्मात। धनम का होगा द्रविणम, क्योंकि दोनों का अर्थ ही होता है धन, और आकाशम का होता है गगनम, दोनों का एक ही अर्थ है। धराम का होता है पृथ्वीम, धरा को यानी धरती को, और पृथ्वीम का भी वही अर्थ है। तो ये प्रथम प्रश्न पूर्ण हुआ। द्वितीय प्रश्न है, मंजूषातः उचित विलोम पदम चित्वा लिखत। मंजूषा से उचित विलोम पद को चुन करके हमें यहाँ लिखना है। तो देखिए, चतुर का जो ये जो ये जो पंक्ति है इसको हमें भरना था इस वाली इसको देख करके। तो चतुर का क्या होगा? मूर्खः। आने तुम का नेतुम, आने तुम का मतलब होता है लाने के लिए, नेतुम का मतलब ले जाने के लिए। निर्गच्छति यानी निकलता है, प्रविशति यानी प्रवेश करता है। स्वामी का सेवकः, प्रसन्नः का दुखितः और उच्चैः का नीचैः। इस प्रकार यह मंजूषा से हमने इन सभी को भर लिया है और प्रश्न दो हमारा पूर्ण होता है। तृतीय प्रश्न है, मंजूषातः उचितम अव्यय पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। ये जो अव्यय शब्द हैं इनमें से हमें अर्थ के अनुसार उचित अव्यय शब्द को चुन करके ये जो रिक्त स्थान थे इन्हें भरना था। तो सबसे पहले अव्यय पदों के अर्थों को देखते हैं। इव, इव का मतलब होता है जैसे, इसके जैसा, उसके जैसा, जैसे को बोलते हैं इव या समान। अपि का मतलब होता है भी, एव का मतलब होता है ही, सिर्फ ही, एव यानी ही, च यानी और, उच्च यानी जोर से। तो देखते हैं, बालकाः बालिका च, बालक और बालिकाएं खेल के मैदान में खेलते हैं। मेघा उच्चै गर्जन्ति, बादल जोर से गरजते हैं। बकः हंसः इव, बगला हंस के समान सफेद होता है। सत्यम एव जयते, सत्य की ही विजय होती है। और अहम पठामि त्वम अपि पठ, मैं पढ़ता हूँ तुम भी पढ़ो। तो तृतीय प्रश्न भी हमारा पूर्ण होता है। चतुर्थ प्रश्न है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। ये जो नीचे प्रश्न दिए गए हैं इनके उत्तर हमें लिखने हैं। तो आइए देखते हैं, अजीजः गृहं गन्तुं किम वाञ्छति। हमने कहानी को पढ़ा था कि अजीज को घर जाने के लिए क्या चाहिए था? अवकाश चाहिए था, छुट्टी उसको चाहिए थी। तो अजीजः गृहं गन्तुम् अवकाशं वाञ्छति। द्वितीय, स्वामी मूर्खः आसीत् चतुरः वा? स्वामी मूर्ख था अथवा चतुर था? तो हमने पढ़ा था ना कि स्वामी बहुत चालाक था तो क्या उत्तर होगा? स्वामी चतुरः आसीत्, स्वामी बहुत ज़्यादा चतुर था, चालाक था। और अजीजः काम व्यथाम श्रावयति, अजीज अपनी जो व्यथा है, जो अपनी परेशानी है, अपना जो कष्ट है, अपना जो दुख है, वो किसको सुनाता है? तो हमने क्या पढ़ा था कि उसे एक वृद्धा मिलती है, बूढ़ी महिला, उसको सुनाता है। तो अजीजः वृद्धाम व्यथाम श्रावयति, अजीज वृद्धा को अपनी कथा को सुनाता है, अपनी व्यथा को सुनाता है। और अगला, अन्य मक्षिका कुत्र दशति, जो दूसरी मक्षिका होती है वो कहाँ काटती है उसको, कहाँ पर डसती है उसको, स्वामी को। तो अन्य मक्षिका ललाटे दशति, उसका जो ललाट होता है उसको ललाट पर वो मक्खी काट खाती है। और स्वामी अजीजाय किम दातुम न इच्छति, स्वामी अजीज को क्या नहीं देना चाहता था? स्वामी अजीजाय अवकाशस्य धनम दातुम न इच्छति, स्वामी क्या नहीं देना चाहता उसको? अवकाशस्य धनम, यानी जो उसके अवकाश के जाते हुए जो पैसे होते हैं वो उसको देना नहीं चाहता है। और पंचम प्रश्न है, निर्देशानुसारम लकार परिवर्तनम कुरुत, इसमें हमें लकार में परिवर्तन करना है, यानी जो आ, काल होता है उसमें हमें परिवर्तन करना है और जैसा निर्देश दिया गया है उसके अनुसार। तो कोष्टक में यह निर्देश है, देखिए आप। प्रथम है अहम शिक्षकाय धनम ददामि, इसे हमें परिवर्तन करना है लिरिट लकार, यानी भविष्यत काल में बनाना है इस वाक्य को हमें। तो क्या होगा? अहम शिक्षकाय धनम दास्यामि, यहाँ परिवर्तन हुआ है दास्यामि, मैं शिक्षक को धन दूंगा। परिश्रमी जनः धनम प्राप्स्यति, परिश्रमी व्यक्ति धन को प्राप्त कर लेगा। ये इसको हमें चेंज करना है लट लकार, यानी वर्तमान काल में। तो परिश्रमी जनः धनम प्राप्नोति, ये परिवर्तन हुआ है, प्राप्स्यति का हो गया प्राप्नोति। स्वामी उच्चैः वदति, स्वामी जोर से बोलता है, इसे बदलना है हमें लंग लकार यानी भूतकाल में। तो स्वामी उच्चैः अवदत यानी बोला। अजीजः पेटिकां गृह्णाति, अजीज पेटिका को ग्रहण करता है, इसको हमें चेंज करना है लिरट लकार में यानी भविष्यत काल में। तो अजीजः पेटिकां ग्रहीष्यति यानी ग्रहण करेगा, गृह्णाति का क्या बन गया? ग्रहीष्यति। त्वम उच्चैः पठसि, तुम जोर से पढ़ते हो, इसको हमें लोट लकार में बनाना है यानी तुम जोर से पढ़ो ऐसा कहना है। तो त्वम उच्चैः पठ, ये जो पठ जो है ये बन गया है पठसी की जगह पर। तो प्रश्न संख्या जो पाँच है वो भी हमारा पूर्ण होता है। और अगला प्रश्न है अंतिम प्रश्न, अधोलिखितानां वाक्यानि अधोलिखितानां वाक्यानि घटनाक्रम घटनाक्रमानुसारं लिखत, यानी ये जो वाक्य है हमें इन्हें घटना के क्रम के अनुसार लिखना था। तो देखिए इसमें जो उल्टे सीधे क्रम में इन वाक्यों को दिया गया है, हमने इन्हें सही क्रम दिया है। तो सबसे पहले क्या हुआ था, अजीजः सरलः परिश्रमी च आसीत्, पहले नंबर पे आएगा ये कि अजीज सरल और परिश्रमी था। दूसरे नंबर पे क्या आएगा, एकदा सह गृहं गन्तुम अवकाशं वाञ्छति, एक बार घर जाने के लिए उसको छुट्टी चाहिए होती है। तीसरे पे क्या आएगा, अजीजः पेटिका आनयति, अजीज एक पेटिका को लाता है।
और चौथे पे मक्षी के स्वामीनम स्वामीनम दशता, यानी मक्खियाँ जो होती हैं वो स्वामी को काट खाती हैं। पांचवें पे पीड़ित स्वामी अत्युच्चई चीत करोति, पीड़ित होकर स्वामी बड़ा ज़ोर से चिल्लाता है। और अंत में स्वामी अजीजाय अवकाश से पूर्णम धनम ददाती, स्वामी अजीज को छुट्टियों के पूरे पैसे दे देता है। तो इस प्रकार ये जो षष्ठ प्रश्न है, छठा प्रश्न ये भी हमारा पूर्ण होता है। इसे आप सही क्रम में अर्थ के अनुसार लगा लें। और इसके साथ ही हमारा जो चतुर्दश पाठ का फोर्टीन चैप्टर का अभ्यास कार्य समाप्त होता है। आशा है आपको समझ में आया होगा। यदि कोई शंका, कोई डाउट, कोई प्रश्न हो आपका तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। और कैसा लगा आपको ये अभ्यास कार्य अवश्य बताएं कमेंट करके। धन्यवाद।